Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज चैप्टर एट चिप्स को हम लोग पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, पोटैटो से जो बनता है वही चिप्स, आपने सही समझा है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, क्या है इसमें देखा जाए। और चैनल पे आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को एक लाइक दीजिए। हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं अभी। Once upon a time in a big far away country, एक समय की बात है, बहुत दूर दराज के एक कंट्री की बात है, ठीक है। There lived a small family, वहाँ पे एक स्मॉल फैमिली रहती थी। The country was at war and there was very little food for the people. और वो जो कंट्री था जो बहुत दूर दराज एरिया में स्थित था, वहाँ वो जो कंट्री है किसी और कंट्री के साथ वॉर छिड़ गया था, जिसमें वो कंट्री इन्वॉल्व थी, मतलब कंट्री वॉर में थी, लड़ाई चल रहा था, लड़ाई में इन्वॉल्व हो गई थी। So the family always went hungry. और हाँ, जब लड़ाई चल रही थी जिसके वजह से ये एक छोटा सा फैमिली जो था इसको फूड का कमी हो गया था, है ना, बहुत कम फूड अवेलेबल हो गया था। एक्चुअली वॉर्स ये सब जब लड़ाई वगैरह चलता है तो ये सब सब कुछ ट्रांसपोर्टेशन बंद हो जाता है, मतलब जो बेसिक चीज़ है वो सब ट्रांसपोर्टेशन बंद होने की वजह से खेती बाड़ी भी अच्छे से, एग्रीकल्चर भी अच्छा से हो नहीं पाता, तो फूड का प्रोडक्शन भी डाउन हो जाता है, तो जिसके वजह से फूड का कमी हो जाता है। तो ऐसे ही एक फैमिली के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, जो फैमिली को फूड का जो है वो कमी हो गया था वॉर के वजह से, कंट्री वॉर में थी इसलिए। So the family always went hungry, तो फैमिली मेम्बर्स जो है वो ज़्यादातर भूखे ही रहते थे वो। One day early morning two foreign two foreign soldiers, a part of the army who had occupied their country, knocked on their door. एक दिन क्या होता है, अर्ली मॉर्निंग में सुबह के समय दो फॉरेन सोल्जर्स, दूसरे देश के जो सोल्जर्स, एक्चुअली हुआ क्या है कि इनके देश को किसी और देश ने, कोई फॉरेन देश ने, फॉरेन कंट्री ने जो अटैक किया था, लड़ाई हुआ था, वो लोग जीत लिए हैं। तो होता क्या था कि जो कंट्री हार जाती है वो जो जीते हुआ कंट्री है, जीता हुआ कंट्री के अंडर में चली जाती है, और अभी जीता हुआ कंट्री जैसा चाहता है वैसा उस कंट्री को चलाता है, ठीक है, क्योंकि वो विनर होते हैं, जीत जाते हैं, वो लोग वॉर में जीत जाते हैं, और हार जो गया उसको वो अपना वो बात मनवाते हैं। तो यही हुआ कि जो जीता हुआ कंट्री था उसमें से दो फॉरेन सोल्जर्स, फॉरेन मतलब विदेशी सोल्जर, मतलब जो दूसरा कंट्री से फाइट हो रहा था, वॉर हो रहा था, वहाँ के सोल्जर्स, वो लोग सुबह सुबह उनका दरवाज़ा खटखटा दिए। A part of the army who had occupied their country, यहाँ पे वही लिखा हुआ है कि ये जो दो सोल्जर आए थे फॉरेन सोल्जर, ये किनके, किस आर्मी का पार्ट था, वही आर्मी का पार्ट था जो इनका दे, इनके देश को जीत लिए हैं, कब्जा कर लिए हैं। वो लोग दरवाज़ा खटखटाते हैं, दो लोग, है ना, दो soldiers. They pushed a sack into mother's hand and asked her to make them chips for their lunch. और वो लोग क्या करते हैं, दोनों सोल्जर क्या करते हैं, एक बोरी लेकर के, एक बोरी जो है उसमें कुछ भरा हुआ रहता है, वो मदर के हाथों में वो डाल देते हैं और बोलते हैं कि हम लोगों को लंच के टाइम पे हम लोगों को चिप्स बना करके तुम रेडी कर दो।
उन, उस फैमिली की मदर को बोलते हैं। एक बोरा देता है वो लोग, बोरा है ना, बोरा होता है ना आलू का, प्याज का जो बोरा होता है जिसमें हम सैक जिसको बोलते हैं, उसमें डालते हैं, तो वही बोरा उसको देता है। अभी हम लोग आगे देखेंगे कि वो बोरा के अंदर क्या निकला। We will be back at twelve noon said the dark haired soldier. और जो डार्क हेयर वाला सोल्जर था, जिसका बाल थोड़ा डार्क कलर था, वो बोलता है कि हम लोग बारह बजे तक लौटेंगे, तब तक के लिए हम लोगों का, हम लोगों का लंच तैयार रखना और लंच में हम लोगों को चिप्स चाहिए। Have the chips ready by then, तब तक चिप्स रेडी कर देना। And with with that soldiers turn around and heeled off, headed off, sorry headed off towards the neighbouring farm. और वो लोग ये बोल, बोल करके टर्न बैक हो जाते हैं और वो लोग सामने का जो फार्म्स है उधर वो लोग चले जाते हैं। By this time entire family had, had come scurrying down the stairs to see what has happening. तो इस दौरान क्या होता है कि पूरा फैमिली जो है सीढ़ी से ऊपर से नीचे उतर जाते हैं और उतर करके एक जगह जुट हो जाते हैं और पूरा मतलब स्करिंग का मतलब क्या होता है, मूविंग क्विकली, जल्दी जल्दी उतर जाते हैं, जल्दी जल्दी उतर जाते हैं डर के मारे कि सोल्जर्स क्यों आ गए घर में, क्या बोल करके गए। स्करिंग का मतलब जल्दी जल्दी डर के मारे उतर जाना, नीचे उतर जाना। तो लोग सीढ़ी से नीचे उतर जाते हैं फैमिली के सारे मेंबर्स और बातचीत करने लगते हैं कि आखिर हुआ क्या। मम्मी गई थी तो मम्मी से वो लोग पूछ रहे होंगे, what are chips, mother asked them. और मदर ने बाकी फैमिली मेंबर्स से पूछा कि अरे ये चिप्स क्या है। वो दोनों सोल्जर्स जो आए थे वो उन्होंने चिप्स बनाने के लिए बोल गए। But no one had ever heard of such a thing, लेकिन किसी ने चिप्स के बारे में कभी कोई सुना नहीं था फैमिली मेंबर्स ने। How are we going to make chips, cried mother. Mother जो है वो परेशान टाइप से होकर के बोलती है कि अरे हम लोग चिप्स कैसे बनाएंगे, हमें तो पता ही नहीं है चिप्स क्या होता है। We don't even know that what they are, हम लोगों को तो कुछ पता ही नहीं है कि वो आखिर होता क्या है। Shouldn't we open the sack first, the children pointed out. उनमें से एक बच्चा बोलता है कि क्यों ना हम लोग इस सैक को, इस बोरी को हम लोग खोलते हैं, देखा जाए इस बोरी में है क्या। Mother hurriedly opened up the sack to reveal big muddy white fleshed new potatoes. तो मदर ने जल्दबाजी में उस सैक को, उस बोरी को खोल दिया और खोल, खोला तो उसमें से क्या मिला, बड़ा बड़ा थोड़ा सा मिट्टी लगा हुआ white fleshed, white white flesh जो रहता है उसका पल्प जो रहता है उसको बोला जा रहा है। पोटैटोज थे उसमें, है ना, आलू थे उसमें। तो सोल्जर्स का कहना था कि ये आलू रखो और इन आलू से हमारे लिए चिप्स बना दो लंच में। The family gasped in amazement, है ना, तो जो फैमिली है वो मतलब आश्चर्यचकित हो गए, है ना, आश्चर्यचकित हो गए ये दृश्य देख करके, इतना सारा आलू। They had not seen so many potatoes since the beginning of the war. जब से ये वॉर शुरू हुआ था उनका कंट्री का, तब से वो लोग इतने सारे पोटैटोज एक साथ नहीं देखे थे, इसीलिए वो लोग आश्चर्यचकित हो गए। Now grandma spoke up.
वहाँ जो ग्रैंड माँ थी उन्होंने बोला, डोंट बी सिली, बुद्धू मत बनो तुम लोग, she said. We know how to cook potatoes, हम लोगों को पता है पोटैटोज कैसे कुक करने होते हैं। We will peel and boil them for the soldiers, हम लोग उसका छिलका को उतारेंगे और बॉयल कर देंगे सोल्जर्स के लिए। Then we will make up a soup from the peelings for ourselves, और जो बचा हुआ जो उसका छिलका रहेगा, आलू को छील करके हम लोग उसका, उसको कुक कर देंगे और कुक, कुक करके बॉयल कर देंगे, सॉरी बॉयल कर देंगे और सोल्जर्स को दे देंगे। लेकिन उसका जो छिलका है उसका हम लोग सूप बना करके खुद के लिए हम लोग यूज़ करेंगे। उसकी ग्रैंड माँ बोल रही है, come on come on children let's begin, आओ बच्चों हम लोग शुरू करते हैं, उसकी ग्रैंड माँ बोल रही है। She gave each child a handful of potatoes to wash and peel, उन्होंने सारे बच्चों को मुट्ठी भर, माने हाथ में जितना लेने लायक पोटैटोज सबके हाथ में दे देती है और बोलती है कि उनको धो और छिलका उतारो। When that was done she built a fire in in the grate, तो जैसे ही वो काम हो जाता है धोना और छीलना, तो वैसे ही वो लोग ग्रेट में फायर लगाती है। ग्रेट का मतलब जो बड़ा वाला जो प्लेट होता है, प्लेट टाइप का होता है जिसमें हम लोग आग जलाते हैं, है ना, तो उसको ग्रेट बोलते हैं। तो उसमें फायर का बंदोबस्त उन्होंने किया, फायर जलाया ग्रेट को बना के। And hung a big cooking pot over the flames, और इस पे जो फ्लेम्स उठ रहा है उसके ऊपर में एक उन्होंने पॉट लगा दिया, ठीक है, उनके ऊपर में पॉट लगा दिया और उस पॉट में ही सब कुछ कुकिंग होने वाला है। Then she poured fresh water and the chopped potatoes, और उसमें क्या किया उन्होंने, फ्रेश वाटर डाल दिया और कटे हुए पोटैटोज भी डाल दिए। The whole family sat around the open fire watching the water bubble and boil. पूरा फैमिली जो है वो आग के चारों तरफ बैठ जाते हैं और वाटर को बबल हो, बबल हो रहा है, वाटर को बॉयल हो रहे जो पोटैटोज है, वाटर है, उसको सब कोई देखने लगते हैं। Those soldiers made a big fuss, fuss for this, the youngest child said thoughtfully, है ना। अब फस का मतलब क्या होता है, हम लोग अपने बुक में मीनिंग देखेंगे। अननेसेसरी शो ऑफ एक्साइटमेंट और इंटरेस्ट, मतलब एक बच्चा ने कहा कि वो लोग बिना मतलब का ऐसा इंटरेस्ट दिखा करके गए कि चिप्स खाना है। एक यंगेस्ट छोटा बच्चा जो है उनमें से सोच करके बोला। Boiled potatoes are not so special said the eldest, और उनमें से एक बड़ा बच्चा जो है वो बोलता है कि ये बॉयल किया हुआ पोटैटोज कुछ खास नहीं होने वाला है। That's when, when the grown ups started worrying, और वहाँ पे क्या होता है, जो बड़े लोग हैं घर के, ग्रोन अप्स का मतलब क्या होता है, जो लोग बड़े हो गए हैं घर पे, एडल्ट लोग जो हैं, तो वो लोग जो है वो घबराने लगते हैं, worrying. Let's add some herbs said grandma putting some, some into the pot, और ग्रैंडमा जो है उसमें कुछ हर्ब्स डालते हुए बोली कुछ हम लोग हर्ब्स ऐड करते हैं, हर्ब्स मतलब कुछ प्लांट्स वगैरह। And a few mushrooms said grandpa, अभी ग्रैंडपा बोलते हैं कि कुछ मशरूम्स भी ऐड कर देते हैं।
Of course cried mother and sent the children to the forest to collect the juiciest mushrooms and berries. और मदर ने बोला कि हाँ हाँ क्यों नहीं, हम लोग उसमें मशरूम्स ऐड करेंगे। इसीलिए उन्होंने क्या किया, बच्चों को जल्दी जल्दी फॉरेस्ट में भेज दिया, जंगल में भेज दिया, जा करके कलेक्ट करके ले आओ मशरूम्स, जूसीएस्ट मशरूम ले आओ और बेरीज ले आओ एकदम फ्रेश फ्रेश, हम लोग इसमें डालने वाले हैं। When they return everyone had everyone added just a few more ingredients. जैसे ही वो लोग रिटर्न होते हैं तो सभी ने कुछ ना कुछ उसमें इंग्रेडिएंट्स डाले। इंग्रेडिएंट्स का मतलब होता है जो उसमें हम लोग आइटम डालते हैं खाने में, वो एक एक चीज़ जो है वो इंग्रेडिएंट्स कहलाते हैं। And then a few more and a few more still until still until they had made a pot of delicious smelling stew. मतलब वो लोग थोड़ा थोड़ा करके फ्यू मोर फ्यू मोर करके सबको थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ उसमें इंग्रेडिएंट्स ऐड करते गए, ठीक है। और जब तक कि वो डेलिशियस स्मेलिंग स्ट्यू ना बन जाए, मतलब बहुत उसमें से अच्छा खुशबू निकलने लगा, टेम्पटिंग जो एकदम खाने का मन करने लगा, वैसा स्मेल निकलने लगा। और वो स्ट्यू में से, स्ट्यू मतलब एक dish, a dish cooked by slow boiling, धीरे धीरे बॉयल हो बॉयल हो हो करके जब एक ग्रेवी टाइप का आइटम जब बनता है तब उसको हम लोग स्ट्यू बोलते हैं। तो वो जो था वो काफ़ी डिलीशियस स्मेल कर रहा था, बहुत ही अच्छा लजीज स्मेल करने लगा। तब तक वो लोग कुछ ना कुछ उसमें ऐड करते गए। The delicious smell wafted around the little kitchen, और जो वो डिलीशियस स्मेल जो निकल रहा था उस पॉट में से, वो पूरे किचन में पूरा एकदम फैल गया धीरे धीरे, पूरा gently. The children's bellies rumbled and their eyes grew wide with hunger hunger. तो बच्चों का जो पेट है वो मतलब एकदम भूख से छटपटाने लगा, है ना। और मतलब वो लोग भूख से छटपटाने लगे और उनकी आंखें जो है वो बड़ी बड़ी होने लगी भूख के मारे। When can we eat they asked. और बच्चों ने पूछा कि हम लोग कब खा सकते हैं, भूख लग गया है। When the soldiers leave said mother covering the pot with a lid. Mother ने पॉट को एक ढक्कन से ढकते हुए बोला अपने बच्चों को कि जब सोल्जर्स चले जाएंगे खाना वाना खा के तब हम लोग खाएंगे। So that the smell would not tempt them. वो उन्होंने पॉट को ढक्कन इसलिए लगा दिया ताकि उस पॉट से जो सुगंधित सुगंध निकल रहा है, उस पॉट से जो डिलीशियस फूड का जो स्मेल निकल रहा है वो बाकी लोगों को टेम्पटिंग ना करे, मतलब बाकी लोगों को और ज़्यादा भूख ना बढ़ जाए उससे। Just then there came a knock at the door. It was twelve noon. बारह बज गया था और दरवाजे पे किसी ने खटखटाया। Sit still mother whispered to the children. Mother ने कहा सबको कि चुपचाप बैठे रहो। And hide the peelings from for our soup. और जो पोटैटो का जो पोटैटो का जो पीलिंग्स है, छिलके हैं, उसको हाइड कर दो, छिपा दो हम लोगों का सूप बनाने के लिए, है ना। वो लोग सोच रहे हैं कि सोल्जर्स कहीं देखेंगे वो पीलिंग्स को, छिलके को, तो कहीं वो लोग मांग ना ले या फिर कुछ नहीं, वो लोग डर रहे थे कि पीलिंग्स हम लोग बचा लेते हैं, ऐसे ही हम लोगों को खाना पीना का बहुत कमी है, पीलिंग्स जो है, छिलके जो है, उसको यूज़ करके हम लोग अपने लिए सूप बनाएंगे। तो ये हालत था उन फैमिली का वॉर के वजह से। Then she open the door and invited the soldiers to sit at the table in the little kitchen. तो उन्होंने, मदर ने दरवाज़ा खोला, दरवाज़ा खोल करके सारे सोल्जर्स को इनवाइट किया अपने छोटे से लिटिल किचन में और टेबल में बैठने को कहा, बैठने के लिए दिया। The family watch the soldiers as mother carried the pot from the from the fire to the table. और सारी फैमिली जो है, बच्चे सबको, एल्डर सबको देख रहे हैं मदर को कि वो कैसे करके सोल्जर्स के लिए फायर से, फायर के ऊपर से पॉट को हटा करके टेबल पे ले जा करके रख रही है, बाकी लोग देख रहे हैं, है ना। The fair haired soldier took some rye bread from his pocket and tore off chunks to share with his friend. और जो फेयर हेयर, फेयर हेयर का मतलब हल्का ब्राउनिश कलर का जो हेयर वाला जो सोल्जर है, ब्राउन कलर का ये, और एक है डार्क कलर का सोल्जर, डार्क हेयर वाला सोल्जर, और एक है थोड़ा ब्राउनिश हेयर वाला सोल्जर। तो ब्राउनिश हेयर जिसका, उसको फेयर हेयर बोला गया है। तो फेयर हेयर जिस जिस सोल्जर का है, उसने अपने पॉकेट से राई ब्रेड निकाला, ठीक है, राई एक ब्रेड है, वो अपने पॉकेट से निकाला और तोड़ करके अपने दोस्त के साथ शेयर भी किया। चंक्स मतलब टुकड़े। What if they don't like it, what will they do, family wondered. जो बाकी फैमिली मेम्बर्स हैं वो लोग आपस में सोच रहे थे, ये सोच रहे थे कि क्या होगा अगर इन सोल्जर्स को ये जो हम लोग सूप और पोटैटो का जो ये स्पेशल डिश बनाई है अगर पसंद नहीं आया तो। Mother lifted the lid from the pot. Mother ने क्या किया, उस पॉट में से ढक्कन को, लीड को हटा दिया। The soldiers stared in disbelief as she ladled the potato broth into their bowls. तो वो जो सोल्जर्स है वो उन्होंने देखा, मतलब आश्चर्यचकित होकर के, मतलब अविश्वास से देखा, डिसबिलीफ, उनको विश्वास नहीं हुआ। डिसबिलीफ का मतलब उसको, उनको विश्वास नहीं हुआ, उनके नज़र पे वो लोग देखे, स्टेयर्ड मतलब देखे कि वो बड़ा सा जो ये ये चम्मच जो होता है जिसमें से हम लोग ग्रेवी को उठाते हैं उसको लैडल बोला गया, उसमें भर करके पोटैटो का जो ग्रेवी टाइप का जो बना है, ब्रॉथ जो जूस टाइप का बना है, उसको उनके कटोरे में, बॉल में उन्होंने डाल दिया। तो वो सोल्जर्स को मतलब विश्वास नहीं हुआ कि अरे पोटैटो चिप्स बनाने के लिए हम लोग बोले थे, ये क्या दे दी। What is this, cried the soldiers, we want chips. एक सोल्जर ने जोर से बोला <clears throat> कि ये क्या है, हम लोग तो चिप्स चाहते थे, हम लोगों को तो चिप्स चाहिए। The children looked on worried as mother explained, this is how we cook chips. और यहाँ पे मदर ने जवाब क्या दिया मदर ने जवाब दिया, जब बच्चे देख रहे थे, घबरा गए थे सारे बच्चे, है ना, फैमिली के, तो मदर ने जवाब दिया कि यही तो चिप्स है, हम लोग ऐसे ही चिप्स बनाते हैं, सोल्जर्स को बोली उन्होंने। These aren't chips, the dark haired soldier shouted. और जो जिनका काला डार्क बाल है वो सोल्जर चिल्ला करके बोलता है कि अरे ये चिप्स कैसे हो सकता है, ये चिप्स कहाँ है, ये तो चिप्स नहीं है। Sit down, the fair haired soldier interrupted. जो ब्राउन हेयर वाला, फेयर हेयर वाला जो सोल्जर है वो बीच में रोकते हुए बोलता है कि तुम बैठ जाओ, I am hungry, मुझे भूख लगी है, let's, let's at least try this, हम लोग कम से कम ये ट्राई कर लेते हैं, है ना, जो भी खाना इन्होंने बनाया उसको ट्राई कर लेते हैं। And he lifted his spoon, और उसने अपने चम्मच को उठाया, जेंटली ब्लोइंग, और जेंटली उन्होंने ब्लो किया, so that the steam curled around his hand, और जेंटली उन्होंने फूंका, हवा दिया, ब्लो किया, ताकि जो उसमें से स्टीम निकल रहा है, उसमें से जो गैस, उसमें से जो वेपर निकल रहा है वो उसके हाथ के चारों ओर फैल जाए, है ना। द पोटैटोज वेर हॉट, क्योंकि पोटैटोज गर्म थे। What if they are too hot, grandpa shuddered. Grandpa जो है वो डर से कांपते हुए बोले कि पोटैटोज तो गर्म हैं, क्या होगा अगर ये पोटैटोज अगर बहुत गर्म हो गए तो। ग्रैंडपा ऐसा बोल करके कांपने लगे। फिर क्या होता है, at last the fair haired soldier put the spoon to his mouth and slurp slurped. और लास्ट में क्या होता है, वो जो फेयर हेयर वाला सोल्जर है जिसको बहुत भूख लगा हुआ है, उन उसने क्या किया, चम्मच को उसमें डाला और चम्मच से उठा करके अपने मुंह में लगाया चम्मच को, और स्लर्प्ड। स्लर्प्ड का मतलब होता है आवाज़ करके, जोर जोर से आवाज़ करके सूप जैसा मटेरियल को पीना, है ना, सर करके। Drank with a loud sucking noise. Okay, well asked the dark haired soldier. तो डार्क हेयर्ड सोल्जर वहाँ पे ऐसे ही बोलता है, वेल मतलब पूछ रहा है कि कैसा है। The fair haired soldier spat the potatoes all over the table. अभी फेयर हेयर पोटैटो जो है वो जो चम्मच मुंह में लिया तो वो पूरे टेबल पे पोटैटोज को थूक दिया, स्पैट कर दिया, है ना। Threw the food out of the mouth with force, जोर से एकदम पूरा टेबल पे थूक दिया, स्पैट कर दिया, सारे पोटैटोज को थूक दिया मुंह से। What is this, what is this swill, अरे ये क्या है। स्विल का मतलब लिक्विड और पार्टली लिक्विड फूड, मतलब थोड़ा लिक्विड टाइप का और उसमें थोड़ा पोटैटो भी टूटा टूटा सा है, थोड़ा सॉलिड थोड़ा लिक्विड। तो वो थूकते हुए बोलता है कि ये, ये क्या स्विल है। ही शाउटेड, जोर से चिल्लाया। His face twisted in anger, उसका फेस जो है वो मुड़ गया पूरा गुस्से से। He got up from the table and hoisted his rifle across his shoulder. वो खड़े हो गया टेबल से और अपना जो राइफल है वो अपने कंधे पे उठा लिया। Mother stepped back in fear, mother जो है एक कदम पीछे चली जाती है डर के मारे। द चिल्ड्रन कॉवर्ड, और जो चिल्ड्रन है, कॉवर्ड का मतलब bent low and moved away in fear, और चिल्ड्रन जो है वो डर के मारे पीछे मूव कर जाते हैं। I am sorry said mother, mother ने बोला मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो। Moving away from the table, और वो टेबल से दूर जाने लगी। It is our favourite recipe, क्या करूं, ये मेरा फेवरेट, हम लोगों का फेवरेट रेसिपी है, हम लोग तो इसको ऐसे ही खाते हैं, मुझे माफ़ कर दीजिए अगर आप लोगों को बुरा लगा। Favourite recipe, it is swill, He repeated almost laughing. तो वो बोलता है कि ये फेवरेट रेसिपी है, ये तो स्विल है, ये मतलब थोड़ा सा लिक्विड टाइप का, थोड़ा सॉलिड टाइप का है। फिर उसने रिपीट किया और थोड़ा सा हंसने जैसा उसका मूड हुआ, almost laughing. Come on, the dark hair soldier call to his friend, let's leave. दूसरा जो डार्क हेयर वाला जो सोल्जर है वो बोलता है अरे छोड़ो यार, चलो हम लोग यहाँ से निकलते हैं। People here don't even know how to cook chips. हाँ, यहाँ के लोग जो है इनको चिप्स बनाना भी नहीं आता है। एक्चुअली ये दोनों सोल्जर कहाँ से हैं? ये लोग दूसरे कंट्री से हैं। इन्होंने इनके ये जो फैमिली है, इन, इन ये जो फैमिली है इनके कंट्री को उनके कंट्री ने वॉर में हरा दिया है। ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। And with that they both walked out of the house. और ये बोलते हुए वो लोग दोनों सोल्जर जो है वो घर से बाहर निकल जाते हैं, लाफिंग टू देमसेल्व्स, और आपस में वो लोग हंसते हंसते चले जाते हैं। The children waited, noses pressed to the kitchen window, watching them go. और वो जो चिल्ड्रन है घर के अंदर में वो लोग वेट कर रहे थे ताकि ये लोग चले जाए। वो लोग किचन में अपना नाक घुसा करके विंडो, किचन का जो विंडो उसमें अपना नाक घुसा करके देख रहे थे कि वो लोग गए कि नहीं, वो और वो वेट कर रहे थे जाने का। When they were sure the soldiers would not return, they added the potato peels to the pot. जैसे ही उन लोगों को लगा श्योर हो गया कि सोल्जर जो है वो वापस नहीं आएंगे, दूर चले गए हैं, तो वैसे ही ये लोग क्या किया, पोटैटो का जो छिलका इन लोग छुपा के रखा था वो लोग पॉट में डाल दिया। Along with more herbs for extra flavour, उन्होंने और एक्स्ट्रा साथ में हर्ब्स डाल दिया, प्लांट्स वगैरह वो सब सब डाल दिया उसमें, साग वाग जैसा हम लोग डालते हैं वैसा उन्होंने डाल दिया ताकि थोड़ा एक्स्ट्रा फ्लेवर आए और उसको थोड़ा और कुक कर दिया। They dunked big chunks of the soldier's rye bread into the steamy stew until their tummies were full. उन्होंने क्या किया, डंक्ड बिग चंक्स, जो बिग उन वो जो सोल्जर जो है वो लोगों का राई ब्रेड जो था उन लोग अपने पॉकेट से निकालते, वो उनका भी उनका भी जो टुकड़ा, उनका भी जो राई ब्रेड था वो वहाँ पड़ा हुआ था। तो उनका जो राई ब्रेड था उसका बड़ा बड़ा टुकड़ा जो है वो क्या किया उन्होंने, स्टीमी स्ट्यू जो बना हुआ था, जो ग्रेवी बना हुआ था जिसमें थोड़ा थोड़ा पोटैटो, थोड़ा थोड़ा ग्रेवी भी था, उसमें वो लोग पूरा डिप करके तब तक खाए जब तक कि उन लोगों का टमीज़, उनका पेट जो है, टमीज़ का मतलब पेट, पेट जो है तब तक फुल नहीं हो गया तब तक वो लोग उनका राई ब्रेड को भी यूज़ करके खाते रहा। It was the most wonderful stew they had ever tasted. और ये जो है ये ऐसा स्ट्यू, ऐसा डिश बना था, ऐसा ग्रेवी वाला डिश बना था पोटैटो का कि अभी तक इन्होंने ऐसा टेस्ट नहीं किया था पहले कभी। तो डेव स्कॉट लॉवरिक के द्वारा ये स्टोरी था, ये यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को एक लाइक दे दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।